सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
राजस्थान में शिक्षा के बढ़ते कार्यक्रम। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान में लॉन्च हो चुका है शिक्षा में बढ़ते कदम। इस कार्यक्रम के अंतर्गत आपको बच्चे की कॉपी करनी होगी अपलोड। अब ये अपलोड कहाँ करनी है उसके बारे में भी बताएँगे। शिक्षक के लिए बनेगा शिक्षा ऐप। कार्यक्रम के बारे में शिक्षा महोदय की क्या राय है, पूरी बात करेंगे आज के इस वीडियो। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मोतीलाल कनौजिया और आप देख रहे हैं Royal Teacher. चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और बताते हैं राजस्थान में शिक्षा के बढ़ते कार्यक्रम क्या है और कैसे इसको हम धरातल स्तर पर लेकर आएँगे। तो बात करें शिक्षा महोदय की राय की और साथ में बात करेंगे शिक्षक ऐप की, यानी शिक्षक के लिए एक ऐप बनाया जाएगा। इस ऐप पर बच्चे की आंसर शीट आपको अपलोड करनी होगी ताकि शिक्षक का काम है वो कम हो जाए। शिक्षक को अब कार्ड बनाने की, यानी जो लास्ट में रिपोर्ट कार्ड बनाते हैं वो हाथ से बनाने की आवश्यकता नहीं होगी। बच्चे की जो आंसर शीट है उसको फ़ोटो खींचो और सीधा ऐप पर अपलोड कर दो, तो ऑटोमेटिक और जांच भी हो जाएगी कॉपी। इसके लिए हमें क्या-क्या करना होगा और ये कार्यक्रम क्या है। तो दोस्तों कार्यक्रम की शुरुआत में हम बता दें कि हमारे जो स्कूल में एक से लगा के आठ तक पीरियड होते हैं, कालांश होते हैं एक से आठ, उसमें प्रथम चार कालांशों में आपको जो ब्रिज कार्यक्रम या शिक्षा के बढ़ते कार्यक्रम के तहत आपको जो कार्य पुस्तिकाएँ दी गई है उन कार्य पुस्तिकाओं का अध्ययन करवाना है प्रथम चार पीरियड में। उसके बाद ये तीन महीने तक चलेगा और बारह सप्ताह तक चलेगा, यानी बारह सप्ताह या तीन महीने जो भी कह दें ये इतने तक चलेगा। उसके बाद क्या होगा, ये जो प्रथम चार पीरियड हम कार्य पुस्तिकाओं को दे रहे हैं वो बदल जाएगा अंतिम दो पीरियड में, यानी जो सातवां और आठवां पीरियड होता है उसमें हमें कार्य पुस्तिका से काम करवाना होगा बच्चों को। बात करें शिक्षा महोदय की इस पीडीएफ के बारे में, जिन्होंने अपनी राय प्रेषित की है राजस्थान में शिक्षा के बढ़ते कार्यक्रम पर, जो ऑनलाइन लॉन्च और फील्ड ओरिएंटेशन का कार्यक्रम है। अब यहाँ पे उन्होंने बताया है कि मैं आईएएस की तैयारी कर रहा था तो कौन से हमें से जो सर मिले, कौन से प्रोफेसर मिले और कौन सी मैंने स्टोरी पढ़ी, और साथ में वहाँ एक बहुत बड़ी जानकारी उन्होंने शेयर की थी कि पहले क्या होता था, पहले के ज़माने में राजा का बेटा राजा बनता था, लोहार का बेटा लोहार और किसान का बेटा किसान, किंतु शिक्षा सब बच्चों को अपना टैलेंट के हिसाब से उड़ान भरने का समान अवसर देती है, तो शिक्षा अति आवश्यक है। तो कई बार क्या होता है कि उच्च या मध्यम आय वाले बच्चे अब निजी स्कूलों में बेहतर शिक्षा मिलती है, ये उनकी सोच है और उन्होंने एक किताब में पढ़ा है। तो जबकि निम्न आय वाले बच्चे हैं उनको सरकारी स्कूलों में पढ़ना पड़ता है जहां उनको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा नहीं मिल पाती, ऐसा प्रोफेसर सेन ने लिखा था। तो अपने देश में एक्सीडेंटल ऑफ बर्थ ही पूर्व की तरह भी, भी काफ़ी हद तक बच्चे जीवन का निर्धारण कर लेते हैं।
इसीलिए ये दोस्तों मैं मोटे मोटे तौर पर आपको बातें बता रहा हूँ जो उन्होंने लिखी है, पूरा तो मैं आपको पढ़कर नहीं बता सकता या समझा नहीं सकता क्योंकि बहुत बड़ा है, सिर्फ पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो यहाँ पे हम वापस पॉइंट की ओर बात करें तो राजस्थान में शिक्षा विभाग में ये मौका आया है जब इसमें लीडरशिप की कल्पना, इच्छा शक्ति और अमूल्य सहयोग से शिक्षा विभाग का ये ऐसा स्टार्टर कर रहा है जो कि सीधे इस प्रॉब्लम को एड्रेस करता है। इस स्केल पर एंड टू एंड स्कोप के का प्रोग्राम संभवतः पूरे देश में पहली बार हो रहा है तथा आने वाले समय में निश्चित रूप से अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो राजस्थान में जो शिक्षा का बढ़ता कार्यक्रम है वो कक्षा एक से आठ तक शुरू किया जाएगा। राजस्थान के सभी पैंसठ हज़ार सरकारी विद्यालयों में है। इसकी मूल अवधारणा यह है कि क्लास में एक ही सिलेबस कंप्लीट करने की बजाय, अब आप दोस्तों आप ध्यान से सुना कि क्लास में एक ही सब्जेक्ट सिलेबस कंप्लीट करने की बजाय हर बच्चे को उसके लर्निंग लेवल के अनुसार कॉम्पिटेंसी बेस्ड टीचिंग करके अपने क्लास लेवल तक लाना है। उदाहरण दिया है यहाँ पे कि यदि ये बच्चा आठवीं क्लास में है तो भले ही उसको तीसरी क्लास में गणित न आए, यानी बच्चा तो आठवीं तक पहुँच गया है, क्लास आठवीं में अध्ययनरत है, लेकिन अभी भी उसको तीसरी की गणित नहीं आ रही है, तो उसको आठवीं की गणित पढ़ाई जाती है क्योंकि यही तरीका है। किंतु इस प्रोग्राम में जो शिक्षा के बढ़ते प्रोग्राम की बात की जा रही है, इस प्रोग्राम में उसको पहले तीसरी, चौथी, पांचवी और उसके बाद कॉम्पिटिशन जैसे जैसे आती है, कॉम्पिटेंसी नहीं आती, उन्हें पढ़ाया जाएगा। तो इस तरह जो पीछे का बच्चा है उनको भी शिक्षा के बढ़ते कार्यक्रम के लिए इस तरह से आप अध्ययन करवाएंगे कि पीछे के क्लासों का भी अध्ययन उनका हो जाए। बात करें इसके प्रमुख फीचर की, तो प्रोग्राम कक्षा एक से आठ तक सभी पचहत्तर लाख बच्चों को निःशुल्क कॉम्पिटेंसी बेस्ड वर्कबुक दी जा रही है। इसमें रटने की बजाय कॉन्सेप्ट समझने पर फोकस रहेगा। क्लास तीन से आठ तक बच्चों को शुरू में ही वर्कबुक में दिया बेसलाइन असेसमेंट होगा, यानी एक दो को छोड़ के कक्षा तीन से आठ तक के जो बच्चे हैं उनको वर्कबुक दी जाएगी और वर्कबुक में शुरुआत में बेसलाइन असेसमेंट होगा, जिससे उनके लर्निंग लेवल का पता लग जाएगा कि बच्चा आते ही जो बेसलाइन टेस्ट देगा उसे हम पता कर पाएंगे कि बच्चा किस स्तर का है। इन लर्निंग लेवल के आधार पर उनकी क्लास में ग्रुपिंग होगी ताकि प्रत्येक बच्चे को उसके लर्निंग लेवल के हिसाब से वर्कबुक में से पढ़ाया जाए, उसकी पेयर लर्निंग भी हो सके। इसी तरह सितंबर अंत तक शुरू के चार पीरियड, जो मैंने आपको शुरुआत वीडियो की शुरुआत में भी आपको बताया, सितंबर अंत तक शुरू के चार पीरियड और उसके बाद दो पीरियड सिर्फ ग्रुप बेस्ड लर्निंग होगी। क्लास का नॉर्मल सिलेबस नहीं कराया जाएगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि नॉर्मल जो सिलेबस है वो नहीं करवाया जाएगा शुरुआत के चार पीरियड में सितंबर के अंत तक। उसके बाद जो अंतिम दो पीरियड है वो भी इसमें रहेंगे, बाकी में सिलेबस कंप्लीट होगा। प्रत्येक वर्कशीट में fun based and concept based learning के प्रश्न होंगे जिनकी शिक्षक हर हफ्ते ग्रेडिंग करेंगे। टीचर की हेल्प के लिए टीचिंग एड ऐप बनाया जा रहा है जिसमें टीचर गेमिफाइड तरीके से सोशल शेयरिंग करते करते कदम कदम पर इस कार्यक्रम का प्रत्येक स्टेप कर सकेंगे।
और असेसमेंट रेडी कर सकेंगे। इस ऐप के वायर फ्रेम्स भी शीघ्र आपसे शेयर करेंगे। इसका एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है कि इस तरह का एक ऐप नज़र आएगा आपको, जो जल्द ही लॉन्च हो जाएगा। शिक्षा के बढ़ते कार्यक्रम, इस ऐप के बारे में आपको जानकारी दे दें कि आपको इसमें लॉगिन करना होगा। उसके बाद आपको जो मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है कि quarterly, half yearly, annual exam, अर्थात जो टेस्ट होते हैं या अर्धवार्षिक परीक्षा होती है या वार्षिक परीक्षा होती है, सिलेबस एंड रटने के बेस्ट न होकर कॉम्पिटेंसी बेस्ड होंगे। उनके जो भी पेपर होंगे वो रटने की विद्या को छोड़कर कॉम्पिटेंसी बेस्ड होंगे। यानी पाँचवीं तक के बच्चे सिर्फ पाँचवीं तक के ही नहीं, तीसरी और चौथी की कॉम्पिटेंसी के सवाल भी पूछे जाएंगे। इसके लिए कॉम्पिटेंसी बेस्ड सवालों की क्वेश्चन बैंक बनाई जाएगी, जिसे में से क्वेश्चन पेपर सेट हो सके। यानी एक क्वेश्चन बैंक बनाई जाएगी, बुक बनाई जाएगी जिसमें से क्वेश्चन आएंगे और उसमें तीसरी और चौथी के भी साथ में रहेंगे। अगर पांचवी का बच्चा है तो उसको तीसरी और चौथी के भी अध्ययन उसमें साथ में होगा। साथ ही इस पूरे प्रोग्राम में टीचर्स का वर्कलोड कम किया जाएगा। वर्कलोड कैसे कम किया जाएगा? अभी उन्हें प्रत्येक बच्चे की कॉपी जांचनी पड़ती है, फिर उनके नंबर्स को जोड़कर प्रत्येक बच्चे की डिटेल के साथ सॉफ्टवेयर में एंट्री करनी पड़ती है। सॉफ्टवेयर का बोले तो शाला दर्पण आप सभी जानते हैं, इसमें एंट्री करनी पड़ती है। फिर मैनुअली रिपोर्ट कार्ड भरना पड़ता है। हम चाहते हैं कि हमारे टीचर सिर्फ पढ़ाने में फोकस करें, इसलिए हम इस ऐप में सभी प्रकार के मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे। अब जो ऐप आएगा राजस्थान में शिक्षाकेबढ़तेकदम, इसमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज़ होगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल से कॉपियां जांचने और डाटा एंट्री करने का कार्यभार टीचर से मुक्त हो जाएंगे। उन्हें सिर्फ बच्चे की आंसर कॉपी मोबाइल से फ़ोटो खींचकर अपलोड करनी होगी। यानी आंसर कॉपी भी इस ढंग से आएगी ताकि बच्चे की जो कॉपी हम फोटो खींचकर अपलोड करेंगे तो ऑटोमेटिक ही वो जांच हो जाएगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आधार पर। जैसे इस तरह से आपको उदाहरण के तौर पर कॉपी बच्चे की मिली जा रही है, जहां पहले में उन्होंने ए भरा है, दूसरे में बी, तीसरे में सी, फिर बी, ऐसे करके ये कॉपियाँ भरी हुई है। तो जैसे ही हम इसको स्कैन करेंगे या फ़ोटो खींचेंगे और मोबाइल ऐप पर अपलोड करेंगे तो बच्चे की जो आंसर है, कौन कौन से राइट है, कौन से रॉन्ग है, वो सारा पता चल जाएगा। या मोस्ट इंपॉर्टेंट बात और बताई गई है कि ऐप में टीचर का यूजर एक्सपीरियंस ख़राब नहीं हो, क्योंकि कई बार ऐप ऐसे आते हैं जो हमसे चलाए नहीं जाते या हमारे मोबाइल में चलते भी नहीं है। तो इसलिए सर्वर को ऑटो स्केबल क्लाउड पर होस्ट किया जाएगा तथा micro service based event driven architecture होगा। ऐप का डिज़ाइन एकदम यूज़र फ्रेंडली होगा, लाइवली तथा माइक्रो इंटरेक्शन युक्त होगा ताकि टीचर उसको आसानी से यूज़ कर पाए। उन ऐप कर उसे अच्छा करके अच्छा लगे, कोई लोड ना हो। इस तरह का ऐप अब जल्द ही लॉन्च होने जाएगा। साथ ही उसके बाद मार्कशीट भी उसी तरह से आएगी, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से कॉपियाँ की जांच होते ही digital generated competency based report card generate होंगे, जो अगेन सुंदर दिखेंगे, पिक्टोग्राफिक होंगे, ताकि अर्ध शिक्षित पेरेंट्स, जो पेरेंट्स शिक्षित नहीं है, वो भी समझ सके कि बच्चे की क्या प्रोग्रेस है। हालांकि इसका डिज़ाइन अभी प्राइमरी स्टेज पर है, बट निम्न फोटो से आप आइडिया लगा सकते हैं। यानी इस तरह से मार्कशीट आएगी बच्चे की, जो कलरफुल होगी और देखने में अच्छी लगे, और जो अर्ध शिक्षित पेरेंट्स है या जो शिक्षित नहीं है वो भी बच्चे की मार्कशीट देखकर पहचान सके कि बच्चा कौन से लेवल पर है। क्लासरूम टीचिंग को सप्लीमेंट्री सप्लीमेंट करने के लिए ऐप में ही कॉम्पिटेंसी बेस्ड छोटे छोटे वीडियोस बनाए जा रहे हैं, जिसमें टीचर और बच्चे कॉन्सेप्ट को समझ सके। साथ ही दोस्तों, कॉम्पिटेंसी बेस्ड रिपोर्ट कार्ड के साथ साल में तीन बार पेरेंट टीचर मीटिंग की जाएगी, यानी पीटीएम मीटिंग जो हम करते आ रहे हैं वो साल में तीन बार की जाएगी। पेरेंट्स को बच्चों की शिक्षा में निरंतर इन्वॉल्व रखने के लिए उनको व्हाट्सअप एपीआई के जरिए बताया जाएगा कि इस हफ्ते आपके बच्चों को यह पढ़ाया जाएगा, उन्हें फीडबैक लिया जाएगा तथा क्या बच्चों को इस हफ्ते वह पढ़ाया गया और क्या उनकी वर्कबुक चेक हुई इत्यादि ये सब काम होंगे। कॉम्पिटेंसी बेस्ड एग्जाम के से आगे की ग्रुपिंग और किस ग्रुप को कौन सी वर्कशीट करानी है यह तय होगा और ग्रुप रिसफल होंगे। ऐप के जरिए टीचर को प्रोग्राम के हर स्टेज पर नजेज मिलते रहेंगे जो उनके बच्चों को लर्निंग लेवल सुधारने में मदद कर सकेंगे। सभी टीचर इस प्रोग्राम में ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज कराई जा रही है तथा उनको मैं गेमिफाइड तरीके से प्रोग्राम के बेहतर क्रियान्वयन के लिए मोटिवेट किया जाएगा। यानी ये ऐप आपको किस तरह यूज़ करना है या ये जो शिक्षा के बढ़ते कार्यक्रम है, जो प्रोग्राम है, उसके लिए ट्रेनिंग्स है वो ऑर्गेनाइज कराई जा रही है और कई ज़िलों में चल भी रही है। तो गेमिफाइड तरीके से यानी खेल खेल में बच्चे किस तरह सीखते हैं इसके लिए मोटिवेट किया जाएगा। और इस प्रकार इस प्रोग्राम के जरिए राज्य के सभी बच्चों में लर्निंग लेवल के अभूतपूर्व सुधार आएगा। इस नोबल ऑब्जेक्टिव में राज्य के सभी शिक्षक साथी अपना संपूर्ण सहयोग प्रदान करेंगे, ऐसा हमें पूर्ण विश्वास है। राजस्थान में शिक्षा के बढ़ते कार्यक्रम के लॉन्च की एक छोटी सी तस्वीर आप सभी को दिखाई जा रही है। तो ये अपने विचार है निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के आईएएस गौरव अग्रवाल जी का। तो साथियों, देखा आपने कि राजस्थान में शिक्षा के बढ़ते कार्यक्रम जो लॉन्च होना है उसको किस तरह से हमें धरातल स्तर पर उतारना है, उसके लिए क्या-क्या कार्य करने होंगे, किस तरह का ऐप आएगा, ये सारी जानकारी आपको दे दी गई है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।